ओ हेलो हाय एवरीवन, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग काफ़ी अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स, मैं आज आपको straightening बताऊंगी। straightening मैं कैसे की हूँ, straightening, rebonding या स्मूथनिंग, आप तीनों बोल सकते हैं। मैं स्मूथनिंग की हूँ और इनका मैं पिछले साल straightening की थी, लेकिन इनका जो रूट का हेयर है ना वो निकल गया था, एक इंच डेढ़ इंच के करीब निकल गया था। इनका काफ़ी कर्ली हेयर था, तो ये दोबारा आई थी करवाने, रूट, रूट के बाल को मतलब करवाना था। जो रूट का बाल है ना उसको इनको स्मूथनिंग करवाना था। तो, तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, नहीं तो आगे क्लिप बढ़ जाएगा। और मैं आपको प्रोसेस बताती हूँ कि मैं किस क्रीम से की हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख ही लिए होंगे, मैं schwarzkopf का ग्लैंड ली थी, ग्लैंड ली थी जीरो नंबर का। फ्रेंड्स इसमें तीन आते हैं, इसमें तीन क्रीम आता है। फर्स्ट क्रीम आता है जीरो नंबर, सेकंड वन आता है, फिर थर्ड आता है टू नंबर का। तो सॉरी फ्रेंड्स, मैं रात में बना रही हूँ, ये ग्यारह साढ़े ग्यारह बज रहा है, तो थोड़ा सारे लोग सो गए हैं तो इसलिए दिक्कत हो रहा है तेज़ आवाज़ में बोलने में। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं फर्स्ट क्रीम मैं जीरो नंबर मैं यूज की हूँ। इन, इनका रूट पर ही करना था, क्योंकि पूरे बालों में मैं पिछले साल straightening की थी। लेकिन फ्रेंड्स बोलने का होता है कि आप जो भी रीग्रोथ है हेयर उसको कीजिए, जो भी न्यू ग्रोथ जो निकला है। लेकिन फ्रेंड्स पूरे बाल में ही हो जाता है, दोबारा से हो जाता है, ठीक है। ये हमेशा आ, मतलब एक साल पे हमेशा वो करवाते रहती हैं, उनको बिल्कुल कर्ली हेयर पसंद नहीं है, वो हर साल करवाती हैं, ठीक है। तो मैं तो पिछला साल की थी, फिर इस बार भी इनका एक इंच से ज़्यादा निकल गया था, काफ़ी बेबी हेयर है तो इनको अच्छा नहीं लगता है, तो इसलिए फिर दोबारा से। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं पूरे बालों में हो रहा है। और फ्रेंड्स सबसे पहले क्या है ना, बालों को अच्छे से प्यूरीफाई शैम्पू से दो बार वॉश कर लीजिए, खूब अच्छा से वॉश कर लेना है। और आ, मैं तो पिछले भी वीडियो में मैं बताई हूँ, लेकिन मैं बता दे रही हूँ कि अच्छे से आ, दो बार प्यूरीफाई शैम्पू से वॉश कर लेना है, कंडीशनर नहीं करना है फ्रेंड्स, ठीक है। कंडीशनर नहीं करना है, नहीं तो क्यूटिकल इसका है ना बंद हो जाएगा, तो आपका प्रोसेसिंग सही से नहीं होगा। इसलिए सिर्फ शैम्पू करना है, अच्छे प्यूरीफाई शैम्पू से। आप लोरियल का भी ले सकते हैं, schwarzkopf का भी ले सकते हैं। प्यूरीफाई शैम्पू अच्छे से धोने के बाद टॉवेल ड्राई कर लीजिए। मैं वेट हेयर ही है, फिफ्टी परसेंट मैं इसको ड्राई की थी, वेट हेयर में ही अप्लीकेशन मैं कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं मैं आगे से दो सेक्शन मैं निकाली हूँ, क्राउन एरिया का दो सेक्शन और बैक में दो सेक्शन निकाली हूँ, ठीक है। फोर सेक्शन मैं निकाली हूँ।
और आप देख सकते हैं कि थोड़े थोड़े पतले पतले सेक्शन लेकर के मैं क्रीम अप्लाई कर रही हूँ। मैं रूट पे ही अप्लाई कर रही हूँ, ठीक है। और फिर कॉम करने पे तो पूरे लेंथ तक आ ही जाता है, लेकिन मेरा पूरा कोशिश है कि जो भी रूट का हेयर जो न्यू ग्रोथ हुआ है ना उसी पे मैं करूँ, ठीक है। लेकिन कॉम करने पे पूरे बालों में हो जाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं बैक का, बैक का जो है एक तरफ का लग गया है। फिर देख सकते हैं ईयर के पास का मैं कैसे लगा रही हूँ। थोड़ा सा वीडियो फास्ट कर दी हूँ ताकि आप देख लो, ऐसा नहीं है कि मैं बहुत जल्दी जल्दी कर रही हूँ, वीडियो थोड़ा सा फास्ट है, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स प्रोसेसिंग यही है, करने का तरीका यही है। यदि किसी का भी आप स्ट्रेटनिंग करते हैं तो तरीका यही है कि सबसे पहले प्यूरीफाई शैम्पू से इसको दो बार कम से कम वॉश कीजिए। उसके बाद बालों को टॉवेल से टॉवेल ड्राई कीजिए। थोड़ा सा आप ड्रायर से भी आप इसको सुखा सकते हैं, फिफ्टी परसेंट भी सुखा सकते हैं और आप नाइन्टी परसेंट भी सुखा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड्स। तो मैं इनका पहले से स्ट्रेटनिंग किया हुआ था, इसलिए मैं इनका वेट हेयर में ही क्रीम अप्लाई कर रही थी, ठीक है फ्रेंड्स। रखने के बाद रीचेक भी करना रहता है कि प्रोसेसिंग हो गया है कि नहीं हुआ है, क्योंकि केमिकल ट्रीटमेंट हुआ जो रहता है ना बाल पे, उस पर हमेशा ध्यान देना पड़ता है फ्रेंड्स, हमेशा रीचेक करना पड़ता है कि यदि इसका प्रोसेसिंग हो गया है तो फिर वॉश कर देंगे। तो देख देख सकते हैं मैं बीस बीस मिनट के बाद ना हमेशा आ, सब तरफ से चेक मैं कर रही थी। यदि आपका वेव बनने लगता है तो समझ लो हो गया, अब वेव नहीं बन रहा है तो समझ लो आ, कि अभी प्रोसेसिंग में टाइम लगेगा। तो फ्रेंड्स इनका आ, हो गया था। तो उसके बाद मैं ना ठंडी का दिन है, अभी मैं जनवरी 2024 आ, ये ये पंद्रह पंद्रह जनवरी 2024 को मैं ये इनका स्ट्रेटनिंग की थी, ठीक है। तो मैं गर्म पानी से ही इनका वॉश कर रही थी, हल्का सा गुनगुना पानी चाहिए, हल्का सा। तो मैं गर्म पानी से इनको अच्छे से वॉश की, उसके बाद टॉवेल ड्राई की हूँ, उसके बाद ड्रायर से मैं सुखा ली हूँ, ठीक है। कम से कम फ्रेंड्स 95% तक सूख जाना चाहिए बाल, ठीक है, तभी स्ट्रेटनिंग होगा, नहीं तो बाल जल जाएगा, ठीक है। तो आप इस बात का हमेशा ध्यान रखें और वीडियो स्किप ना करें, वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें तो आसानी से आप समझ सकते हैं। मैं हमेशा इजी वे में बताने की कोशिश करती हूँ करती हूँ बिल्कुल शुद्ध हिंदी में मैं बोलने की कोशिश करती हूँ कि आप आपको आ, किसी भी तरह का परेशानी ना हो और वीडियो भी अच्छे से आपको समझ में आए और आप किसी का भी आप आसानी से घर बैठे सीख सकते हो और कर सकते हो।
मैं काफ़ी इजी तरीके से बताने की कोशिश करती हूँ फ्रेंड्स। और हमारे पार्लर काफ़ी दिनों से है, काफ़ी सालों के एक्सपीरियंस है, वही एक्सपीरियंस के आधार पे ही मैं आपको बताने बताती हूँ, ठीक है। और मैं काम करती हूँ और काफ़ी अच्छे होते हैं। ये काफ़ी दूर से आई थी, बहुत मतलब समझ लो कि आरा से आई थी, आरा से ही आई थी, पहले यहीं रहती थी, अब शिफ्ट हो गई है आरा में। तो आरा से आई थी, उनको लगा कि नहीं मैं उन्हीं से करवाऊंगी, बहुत अच्छा करती हैं, तो ये दोबारा आई थी हमारे पास। तो तो ठंडी भी बहुत थी फ्रेंड्स, हीटर जल रहा था, सारा दिन जला। और इनका प्रोसेसिंग, इनका काम मतलब मैं आराम से, उनको भी दिक्कत नहीं हुआ। आ, तो आराम से आप देख सकते हैं कि पीछे का भी उसी तरह दो सेक्शन मैं निकाली हूँ, आगे में दो सेक्शन निकाली हूँ। तो फ्रेंड्स मैं आप देखे होंगे कि मैं चेक की, यदि हो गया है तो मैं इसको वॉश कर ली हूँ, उसके बाद ड्रायर से सुखा ली हूँ, 95% सूख गया है। उसके बाद फ्रेंड्स अच्छे से कॉम किए हैं, कॉम करने के बाद उसके बाद पीछे का देख लीजिए, पीछे के से मैं शुरू की हूँ, ठीक है। straightening आप आगे से भी कर सकते हो, आपकी मर्जी, आप पीछे से भी कर सकते हो, आपको जैसे सुविधा हो आप वैसे कर सकते हो। फ्रेंड्स बिल्कुल पतले पतले सेक्शन लेना है, आप आप इसको काउंट कर सकते हैं, गिन सकते हैं कि मैं कितना बार प्रेसिंग कर रही हूँ, ठीक है। तो कम से कम फ्रेंड्स पंद्रह से बीस बार, एक बार जो आप भी लेयर निकालते हैं कम से कम पंद्रह बार, दस से पंद्रह बार आपको straightening करना पड़ेगा तो ही अच्छा मतलब रिजल्ट आता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं, आप खुद काउंट करके गिन लीजिए कि मैं कितना बार स्ट्रेटनिंग कर रही हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं एक तरफ का हो गया है, फिर ये ईयर के पास का स्ट्रेटनिंग ऐसा कर रही हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये इसमें भी प्रैक्टिस होना बहुत ज़रूरी है, हाथ अच्छे से चलना चाहिए और ध्यान से करना है, बाल भी नहीं जलना चाहिए और स्किन भी आ, नहीं जलना चाहिए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कॉम एक बाएं हाथ से मैं कॉम कॉम से कंघी कॉम से फंसा रही हूँ बाल को और दाहिनी तरफ से मैं कर रही हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मैं कितना पतला सेक्शन ली हूँ। फ्रेंड्स जितना अच्छा आप प्रेसिंग करोगे उतना अच्छा आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो इनका रूट का ही हेयर स्ट्रेट करना था, लेकिन ये पूरे हेयर पे ही हो जाता है, स्ट्रेटनिंग होता है, rebonding तो पूरे हेयर पे ही हो जाता है। तो फ्रेंड्स तरीका यही है करने का, और आप भी घर बैठे आसानी से कर सकते हो, सीख सकते हो, और आपको भी डीपली नॉलेज इस वीडियो से आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं हमेशा कोशिश करूँगी आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो लाऊं। और फ्रेंड्स तो एक तो लाइक ज़रूर बनता है कि आप हमारे चैनल पे यदि नए हैं तो प्लीज़ subscribe ज़रूर कर दीजिएगा और एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। उम्मीद करती हूँ कि अभी तक आप कर दिए होंगे फ्रेंड्स, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है और मैं चाहती हूँ कि आ, हमारे भी नॉलेज से आपको कुछ नॉलेज हो। यदि मैं बताना बताती हूँ, मैं चाहती हूँ कि अच्छे से बताऊँ ताकि आपको भी नॉलेज हो और किसी भी तरह का दिक्कत ना हो यदि आपको किसी का करना हो या सीखना हो तो। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मैं कितने अच्छे से प्रेसिंग कर रही हूँ। इसी तरह आप भी प्रेस प्रेसिंग कर सकते हो, आप खुद से अपने घर में भी आप कर सकते हो। तो फ्रेंड्स एक बात का और ध्यान रखना है, कस्टमर को आपको बता देना है यदि आपका सारा प्रोसेसिंग हो जाता है तो कस्टमर को बता देना है कि बालों को कान के पीछे नहीं करना है, खुले हवा में नहीं जाना है, बाइक पे नहीं जाना है, पानी से गीला नहीं करना है, ठीक है। और यदि सोना है तो बाल को तकिए के ऊपर रख कर के खुले बाल सोना है, ठीक है फ्रेंड्स। और बाल में क्लिप और रबड़ नहीं लगाना है, नहीं तो वहाँ पर बेब आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। ये बात का भी कस्टमर को आप बता बता देना, क्योंकि नहीं नॉलेज रहता है ना तो कोई भी क्लचर लगा लिया, क्लिप लगा तो वहाँ पर बेब आ जाता है। तो फ्रेंड्स कम से कम तीन दिन तक, अड़तालीस घंटे तक बालों को ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है और उसके बाद आपको हेयर वॉश के लिए अपने सैलून में बुलाना ज़रूरी होता है, ठीक है। उसके बाद स्पा भी होता है और अपना जो प्रोसेसिंग होता है वो फोर्टी एट आवर्स के बाद होता है। फोर्टी एट आवर्स तक उनको किसी को भी नहीं तो बाल में वेब आ जाएंगे और बाल मुड़ जा मुड़ सकते हैं। इसलिए जितना हो सके इसको कम से कम फ्रेंड्स पंद्रह दिन तक कोशिश करना चाहिए कि पंद्रह दिन तक बालों में क्लिप रबड़ नहीं लगाना चाहिए, नहीं तो बाल अभी क्या होता है ना, केमिकल ट्रीटमेंट रहता है ना, तो बाल अभी समझ लो कि एक तरह से कच्चा रहता है। जैसे मिट्टी का जो बनता है ना, कुम्हार जो बनाता है तो वो जब तो उसको पकने में टाइम लगता है, ठीक है, उसको जैसे कि सूखने में टाइम लगता है, तो उसी तरह ये भी है, ये सांचा में ढाल ढाल दिया गया है, लेकिन इसको सूखने में, सेट होने में टाइम लगता है। इसीलिए कोशिश करना चाहिए कि बाल को यदि केमिकल ट्रीटमेंट यदि हुआ है, ट्रीटमेंट कुछ लिए हैं, तो इसको कम से कम दस से पंद्रह दिन तक बाल में आ, को ध्यान देना रहता है। आप जितना हो सके आप खुला रखें, क्लचर क्लिप नहीं लगाएंगे तो बा, बाल में वेब भी नहीं आएंगे और बाल बिल्कुल स्ट्रेट और अच्छे दिखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस बात का भी ध्यान ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड्स यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक और subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। I hope कि ये वीडियो से आप बहुत कुछ सीख रहे होंगे और आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आपको आ रहा होगा। तो फ्रेंड्स मेरे वीडियो को ज़रूर एक लाइक और subscribe ज़रूर कर दे और कमेंट भी करें क्या आपको क्या हमारी वीडियो अच्छी लग रही है और या आपको क्या क्या सीखना है। फ्रेंड्स यदि आपको भी straightening करवाना है तो आप हम हम हमें डीएम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं फर्स्ट बार का रिजल्ट है, ठीक है। ये फर्स्ट बार फर्स्ट बार स्ट्रेटनिंग हुआ है ना, उसका रिजल्ट है। तो फ्रेंड्स <clears throat> आपको भी यदि करवाना है तो हमारा इंस्टाग्राम आईडी आप फॉलो कर कर लीजिएगा, मैं उसका लिंक डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और आप वहाँ भी मुझे डायरेक्ट डीएम कर सकते हैं, वहाँ भी मैसेज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि अभी तक लाइक कर दिए होंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि ये प्रेसिंग पूरे बालों में अच्छे से हो गया है, ठीक है। इनको बीच में मन हो गया अचानक से तो मुझे आगे से लेजर कटिंग कर दीजिए, तो मैं आगे से उनको लेजर कटिंग कर रही थी। वो काफ़ी डीपली बोल रही थी कटिंग करने को, लेकिन मैं मना कर दी। थोड़ा सा ही मैं बोली कि आगे में से कटवा लो क्योंकि बहुत मेहनत होता है, आ, उसके बाद फिर बाल कट जाएंगे तो क्या फ़ायदा इस rebonding करवाने से। तो फ्रेंड्स देख लो, पहला तो आप समझ लिए ना, पहला प्रोसेसिंग सारा आ, कुछ समझ में आ गया। अब आप देख सकते हैं ये सेकंड क्रीम है, इसको न्यूट्रलाइजर बोलते हैं, ठीक है। न्यूट्रलाइजर का भी काम होता है ना, बा, बाल का जो आप शेप दिए हैं ना उसको बिल्कुल उसी शेप में इसको ढालना रहता है, ठीक है। न्यूट्रलाइजर बालों को शेप प्रोवाइड करता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं उसको मैं straightening कर दी हूँ ना अच्छे से। उसके बाद थोड़े थोड़े जैसे मैं straightening क्रीम जैसे लगाई थी उसी तरह न्यूट्रलाइजर भी लगाना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये भी रू, रूट से फ्रेंड्स न्यूट्रलाइजर की क्रीम लगाइए या स्मूथनिंग क्रीम लगाइए, रूट से हाफ इंच छोड़ छोड़ के ही लगता है फ्रेंड्स, ठीक है। नहीं तो ना हेयर फॉल भी हो सकते हैं, डैंड्रफ भी हो सकता है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैं रूट में कभी टच नहीं करती हूँ और किसी को भी रूट में टच नहीं करना चाहिए, नहीं तो स्किन प्रॉब्लम डैंड्रफ वगैरह हो सकता है, इसीलिए कभी भी रूट में टच नहीं करना है, ये बात का हमेशा ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मैं रूट को छोड़ के ही ये सेकंड क्रीम है न्यूट्रलाइजर, इसको मैं अप्लाई कर रही हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यदि हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक और subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। और क्योंकि बहुत ही मेहनत लगता है, बहुत ज़्यादा ही मेहनत, जो मैं जो बनाता है वीडियो उसको पता है कि कितना मेहनत लगता है फ्रेंड्स वीडियो रिकॉर्ड करना, फिर उसको एडिट करना, फिर बहुत मेहनत होता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यदि हमारे वीडियो से आप सीख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe ज़रूर कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। और भी हमारे बहुत सारे वीडियो पड़े हैं, आप जाके उसको देखिए। उम्मीद करती हूँ कि आप बहुत कुछ हमारे वीडियो से सीखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये देख सकते हैं मैं थोड़ा सा वीडियो फास्ट कर दी हूँ। और ये न्यूट्रलाइज़र में जैसे मैं स्ट्रेटनिंग क्रीम लगाई थी उसी तरह न्यूट्रलाइज़र लगाना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो रूट से हाफ इंच छोड़ के लगाना है। तो देख सकते हैं पीछे का हो गया है और आगे का क्राउन एरिया का मैं लगा रही हूँ। तो रूट से हाफ इंच छोड़ करके उसी तरह आपको लगाना है, पूरे अच्छे से लगाना है, मल्सीफाई करना है और कॉम करना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप इस तरह से आप लगा सकते हैं। और लगाने के बाद अच्छे से बिल्कुल कस्टमर को आप बोल दे के वो ज़्यादा हिले डोले नहीं और बिल्कुल स्ट्रेट रहे, नहीं तो बालों में बेब आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये सब बात का भी ध्यान देना ज़रूरी होता है। ये न्यूट्रलाइज़र लगाने के बाद अच्छे से कॉम कर देना है, उसको कम से कम ट्वेंटी मिनट तक आपको रखना है। ट्वेंटी मिनट या पंद्रह मिनट बाद भी आप चेक चेक कर सकते हो, चेक करना ज़रूरी होता है। बाल के डेंसिटी पे डिपेंड करता है कि बाल का ग्रोथ कैसा है, बाल मतलब कर्ली है, बेबी है, जो भी, या केमिकल ट्रीटमेंट है तो उस पे उसी अकॉर्डिंग टाइमिंग रखा जाता है। तो मैं इनका स्ट्रेटनिंग की, किया हुआ था बहुत पहले, एक साल पहले किया हुआ था, तो मैं इनको पंद्रह मिनट में रखी थी, ठीक है। अच्छे से लगाने के बाद बिल्कुल कॉम कर देना है, बिल्कुल स्ट्रेट कर देना है। तो उसके बाद अच्छे से कॉम करने के बाद फिर बीस मिनट आप छोड़ दीजिए, फिर कस्टमर को आप बोल दीजिए कुछ आप उनको अपना मोबाइल चला रहे हैं लेकिन हिलने हिलना डोलना नहीं है। और उसके बाद अच्छा से स्ट्रेट रहना है पंद्रह से बीस मिनट तक, ठीक है फ्रेंड्स। इससे ज़्यादा नहीं रखना है, इससे ज़्यादा रखने पे चमक नहीं आता है बालों में। आप दे आप देखिएगा लास्ट में कहीं का पूरा प्रोसेसिंग होने के बाद कैसा रिजल्ट आया है। तो फ्रेंड्स इनका हो गया था, पंद्रह मिनट हो गया था। तो उसके बाद मैं इनको शैम्पू चेयर पे ले गई और हल्का सा गुनगुना पानी से थोड़ा थोड़ा सा गुनगुना पानी, नॉर्मल पानी ही था क्योंकि बहुत ठंड थी ना, इसी वजह से थोड़ा सा पानी को मैं गर्म कर ली। उसके बाद इनको बिल्कुल प्लेन वाटर से रिंस कर देंगे, खूब अच्छे से रिंस कर देंगे। थोड़ा सा भी केमिकल बालों में नहीं रहना चाहिए फ्रेंड्स, ठीक है। शैम्पू भी नहीं करना है, कंडीशनर भी नहीं करना है। आप मास्क मन है तो लगा सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप देखिएगा इनका फाइनल रिजल्ट कैसा है और काफ़ी अच्छा होता है, स्मूथनिंग रिबॉन्डिंग अच्छा होता है फ्रेंड्स, यदि तरीके से किया जाए तो काफ़ी अच्छा होता है और लॉन्ग लास्टिक होता है, अच्छा चलता है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं, उसके बाद धोने के बाद मैं इनका सुखा ली थी ड्रायर से। उसके बाद फिर थोड़ा सा मैं प्रेसिंग कर रही हूँ। थोड़ा सा मैं पैडल ब्रश से भी आप कर सकते हैं और आप एक दो बार प्रेसिंग भी कर दीजिए ताकि बिल्कुल स्ट्रेट रहे और तीन दिन तक कम से कम बालों में किसी तरह का वेव नहीं आना चाहिए, बिल्कुल स्ट्रेट रहेगा तो तीन दिन तक बाल बिल्कुल अच्छे रहेंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं ये फाइनल रिजल्ट। और फ्रेंड्स I hope कि ये वीडियो से आप बहुत कुछ सीखे होंगे और मेरा वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो प्लीज़ हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक और subscribe ज़रूर करते दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट।